दोस्तों, भारत पे ऐसे बहुत से लोग हैं जो भष्ट नेताओं की बातों में आकर नरेंद्र मोदी का विरोध कर रहे हैं अच्छा है, लोगतंत्र है, विरोध करें या समर्थन, ये तो आपका अपना निर्नेवा हक है पर मोदी का विरूद करके आप समर्थन करना किसका चाहते हैं ये बड़ा गंभीर सवाल है क्या मुलायम, लालू, मायवती, सोन्या, राहुल, खेजरिवार, मम्तब आनरजी, वामपंधी ये सब नरेंद्र मोदी से बहतर है या इनका रिकॉर्ड बहतर है क्या नरेंद्र मोदी के गुजरात के मुख्य मंत्री काय की तुल्ना में मम्तब आनरजी अखिली शादी का कारिकाल बहतर नजर आता है तुल्ना करनी है तो गुजरात के किसी छोटे शहर में जाकर एक नजर मारिये और फिर इन अन्य राजियों का ब्रहमन कीजे राजनीदी में प्रवेश के समय लालूर मुलाएं दोनों के घर की स्थिती ऐसी थी कि इनके पास साइकिल और लाल्टिंग खरिदने तके पैसे नहीं थे जाती के नाम पर चलने वाले नेता आज अरभपती है राम गुपाल चार्टर प्लेन में घूमते हैं तो शिपाल ओडी में कहां से आया इतना पैसा क्या ये लोग नरेंद्र मोदी से बहतर हैं सोनिया घी के बेटा बेटी और दामाद आज सभी अरभपती है क्या ये नरेंद्र मोदी से बहतर है क्या 35 साल बंगार में राज करने वाले वांपंथी नरेंद्र मोदी से बहतर है केज़ीवाल ने विग्यापन चला कर दिल्ली के लोगों को चूना लगाया वाइफाई सीसी ट्रीवी डेर्टो कॉलेज 500 स्कूल के जूटे वादे क्या ये केज़ीवाल नरेंद्र मोदी से बहतर है जब मायावती राजनीती करने निकली थी और कांशिराम की साथी थी तब उसके घर में दिया जलाने का धन नहीं था साइकल से प्रचार करती थी आज उसका सैंडल भी प्लेन से आता है उनके भाई के पांश 497 कंपनिया है क्या ये नरेंद्र मोदी से बहतर है मोदी का विरोध करने वालो विरोध करो पर समर्थन किसका करना है ये तो तै करो कोई बहतर विकल्प को तो बताओ थोड़ा देश का भी सोचो कितना बरवाद करवाओगे कितना लुटवाना है मुझे नहीं मालूम कि मैं मोदी को क्यों पसंद करती हूँ लेकिन मेरे पास कॉंग्रेस, SP, BSP आम आदमी पार्टी को ना पसंद करने के बहुत कारण है मुझे नहीं मालूम कि अच्छे दिन आएंगे या नहीं पर मोदी जी के अतिरिक्त और कोई राजनेता दूर दूर तब दिखाई नहीं देता जो भारत के अच्छे दिनों के लिए तन और मन से प्रयात्न करता हूँ मुझे परत नहीं पड़ता कि मोदी जी के पास इतिहास की जानकारी है या नहीं पर मुझे पूरा यकीन है दोस्तों कि उनके पास भविश्य की पूरी तियारी है चलि माल लीजे मैं मोदी भक्त हूँ लेकिन उपर वाले ने तो बुद्धी आपको भी दी है ना आप इमानदारी से सोचिए केवल अपने लिए नहीं देश हित के लिए यदि आप थोड़ा सा भी मेरी बात समझते हैं और समर्थन करते हैं तो देश हित पे इस बात पर विचार अवश्य कीजेगा धन्यवाद जैहिंद